इससे चीरे पर दबाव पड़ता है और इसे फिर से खुलने का कारण बना सकता है। नमस्कार दोस्तों, pregnancy life and you channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में एक सवाल हम ले रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा हमसे कमेंट सेक्शन में पूछा जाता है कि डिलीवरी के बाद आने वाले जो भी स्टिचेस हैं या फिर टाँके हैं, इनकी देखभाल आपको किस तरीके से करनी है। तो टाँके आना दोनों ही कंडीशंस में स्वाभाविक होता है, कई बार नॉर्मल डिलीवरी में भी टाँके आते हैं और सिजेरियन में तो खैर आते ही हैं। संक्रमण को रोकने के लिए चीरे को साफ और सूखा रखना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको चीरे को साफ करने के तरीके के बारे में विशिष्ट निर्देश दिए जा सकते हैं, जैसे कि साबुन और पानी या फिर विशेष घाव क्लीनर का उपयोग करना। इन निर्देशों का सावधानी पूर्वक पालन करें और चीरे को सूखा रखना सुनिश्चित करें। दूसरी बात आपको समझनी है कि आपको कपड़ों का चुनाव बहुत समझदारी से करना है। इस समय पे आपको ढीले ढाले कपड़े पहनने चाहिए जिससे कि आपको किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो। कई बार इन चीरों में आपको जलन का एहसास भी होता है, इसीलिए आप तंग कपड़े बिल्कुल भी ना पहने, जीन्स को अवॉइड करें क्योंकि इन सभी से चीरों के ऊपर दबाव पड़ता है और आपको असुविधा होती है। तो आरामदायक कपड़े पहने जिससे कि चीरे के ऊपर कोई भी दबाव ना पड़े। सर्जरी के बाद कम से कम अप्रॉक्सीमेटली आपको दो महीने तक तो बिल्कुल भी किसी भी भारी सामान को नहीं उठाना है, क्योंकि इससे चीरे पर दबाव पड़ता है और इसे फिर से खुलने का कारण बना सकता है। यदि आपको कुछ भारी सामान उठाने की आवश्यकता महसूस होती है तो बेहतर यही होगा कि ये काम आप किसी और से करवाएं, अपने आप ये जोखिम आप ना उठाएं। इन चीज़ों में आपको कई बार दर्द भी महसूस हो सकता है, तो दर्द की दवा आपको सर्जरी के बाद होने वाले किसी भी असुविधा को प्रबंधित करने में मदद करती है। तो आप अपने स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से इस तरीके की दवाई लेना सुनिश्चित करें। कई बार चीरे में संक्रमण भी हो जाता है, तो संक्रमण के संकेतों के लिए चीरे की निगरानी करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। बीच-बीच में देखते रहें कि इसमें किसी प्रकार का संक्रमण ना हो और ये अच्छे तरीके से ठीक हो रहे हों। अगर आपको कोई लाली इसमें दिखाई देती है या फिर सूजन आपको दिखाई दे रही है या फिर कुछ पानी जैसा निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ये अच्छे संकेत नहीं होते हैं और ऐसे केस में आपको तुरंत अपने स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से संपर्क करना चाहिए। अब आपको नॉर्मल लाइफ में लौटने के लिए और भी आपको काफ़ी सारी गाइडलाइंस आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर देंगे जो कि आपको मानना है और इन निर्देशों का पालन करना है। जब तक कि चीरा पूरी तरीके से ठीक ना हो जाए तो किसी भी प्रकार की जोरदार गतिविधियों से आपको बचना चाहिए। आपके हेल्थ प्रोवाइडर ही बताएंगे कि आप अब अपनी नॉर्मल लाइफ या फिर सामान्य गतिविधियों में कब वापस लौट सकते हैं। इसके लिए आप अपने हेल्थ केयर प्रोवाइडर से ये पूछ लें कि अब आपको टाँकों को दिखाने दोबारा से कब आना है। ऐसी विजिट में जब आप जाएंगे तो वो जांच करेंगे कि आपके टाँके सही तरीके से ठीक हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, और जब आप ऐसे विजिट में जाएंगे तो आपके जो भी सवाल होंगे आप उनसे पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ पॉइंट्स। तो इन दिशा निर्देशों का अगर आप पालन करते हैं तो आप ये सुनिश्चित करने में मदद कर सकते हैं कि सिजेरियन डिलीवरी या फिर नॉर्मल डिलीवरी के बाद आपका चीरा ठीक से भर जाए। कभी भी आपको चीरे में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस हो रहा है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाने जाना चाहिए। तो कुछ ये मेन पॉइंट्स है। इनके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें। इसी तरीके की pregnancy से संबंधित वीडियो के लिए हमको सब्सक्राइब और फॉलो। मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार।